पिछले कुछ सालों में TV सीरीज बहुत तेजी से पॉपलर हुए हैं जिसके चलते कई बड़ी मूवी स्टार्स टीवी में आके काम करने लगे हैं और लोगों का रोमाज टीवी सीरीज की तरफ बहुत तेजी से बढ़ा है जिसके चलते बहुत बड़े-बड़े मूवी स्टार्स भी टीवी में आके काम करने लगे हैं कुछ टीवी सीरीज तो इतने फेमस हो रहे हैं कि वो अपने रिलीज के 20 साल बाद भी देखे जा रहे हैं और कुछ TV सीरिस तो इतने famous हो रहे हैं कि उसे दुनियों के कई देशों में popularity मिल रही है TV सीरिस पहले की तुलना में अधित कमाई कर रही है और तो और कई बड़े फिल्मों के record तोड रही है कई बड़े director और producer को अपने तरफ आकरसित कर रही है आज इस वीडियो में पांच ऐसी TV सीरिस के बारे में बात करने वाले हैं जिसे पूरी दुनियों में पसंद किया गया है और जिन सीरिस ने सफलता के नए जंडे गाड़े है Madman Madman 2007 में एक American period drama है जिसका plot 1960 के दसक पर बेस है 1960 के एक copper नामक fictional American advertising agency है जो New York में है इस सीरिस की काहनी इसी agency के day-to-day life और इसकी करदारों के personal life के आसपास घूमती है इस सीरिस में Donald Rapper नामक character बहुत famous हुआ था जिसो John Hamm ने निबाया था इस सीरिस के कुल साथ सीजर है जो 2007 से 2015 के बीच में आये थे Madman उन TV सीरिस में से एक है जिने कई सारे अवार्ड मिले थी और वो अपने समय में सबसे फेमस TV सीरिस में से एक था The Sopranos The Sopranos 1999 में में आया एक criminal drama show था जिसमें एहन रॉल में थे Tony Sopranos जिसका करदार में भाया है था James Gandalf Nini Tony Sopranos जो New Jersey में रहने वाले एक Italian American Mafia होते है जो अपने जिन्दगे अपनी family और अपने काम के बीच maintain कर रहे होते है इस TV सीरिस के करीब 6 सीजन आ चुके हैं और इस TV सीरिस को pre-body, prime time जैसे कई बड़े award मिल चुके हैं इस सीरिस का last season 2 और 7 में आया था और इसे अमेरिका में एक एक करोड से जादा लोगों ने देखा है Breaking Bad Breaking Bad 2008 में आया एक बहुत एक famous TV सीरिस था जो कि अपने समय में समसे famous TV सीरिस में से एक था Breaking Bad कहानी थी Walter White नामा एक शक्स की जिसका किरदार निभाया था Brian Cranston ने इस TV सीरिस में Walter White एक depressed chemistry teacher होता है जिससे lung cancer होता है डॉक्टरों ने बताते कि उनके पास से 2 साल बचे वही है जिसके बद वो अपने family और financial support के लिए drugs और crime के रास्ते पर चले जाते हैं Breaking Bad के पास season है इसका पहला season 2008 माय था और आखरी 2013 में Breaking Bad सबसे ज़्यदा award nomination पाने वाला TV show है Game of Thrones Game of Thrones एक American fantasy drama television series है जो कि George R. Martin के दुआरा लिखी गई novel और Song of Ice and Fire का adaption है इस novel को George R. Martin ने लिखा है साथे इस TV सीरिस को भी George R. Martin ने ही प्रोड्यूस किया है ये पुरी तरह से एक fictional story है Games of Thrones अमेरिका साइथ पुरी दुनिया में बहुत ही famous है इस TV सीरिस के कुल 8 season है और इसके 8 वी सीरिस को अमेरिका में 2 करोड से जादा लोगों ने देखा है इसमें इस्तमाल की गई CGI, special effects और action sequence ते काफी चर्चित बनाती है मारे जाता है कि Game of Thrones के एक episode को बनाने का खर्च 50 लाग डॉनर के करीब आता है जो इसे दुनिया का सबसे महगा TV सीरिस मनाता है Friends Friends दुनिया का सबसे famous TV सीरिस है क्योंकि ये अमेरिका की सासत एशिया, यूरोप और अफरीका के देशों में बहुत famous है ये TV सीरिस 1994 से 2004-10 सालों तक चला था और इन 10 सालों में इसके 10 सीजन आये थे शुरुवाती दुनों में ये TV सीरिस खासा famous नहीं रहा था और Time Magazine ने इसके बारे में कुछ अच्छा नहीं लिखा था लेकिन जैसे जैसे टाइम निकलता गया वैसे इसकी popularity बहुत तेजे से बढ़ती रही Friends में 6 दोस्तों की कायनी को दिखाय गया है जिसमें Rachel, Monica, Phoebe, Joy, Ross और Chandler ये 6 करेक्टर खासा लोग प्रिय हो गये थे इस TV सीरिस का आखरी एपिसोड 15 साल पहले आये था अगर इसे आज भी बहुत रोमांच के साथ देखा जाता है तो दोस्तों आपको फिवरेट TV सीरिस कौन सा है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रू बताए और हमारे वीडियो को लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें धन्यवाद